नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की नई वीडियो में। Now recently आपने ये खबर सुनी ही होगी कि भारत चीन के मोबाइल ब्रांड्स पर बैन लगाने जा रहा है, जो 12,000 तक के मोबाइल फ़ोन्स हैं उनके ऊपर। लेकिन इस खबर में कितनी सच्चाई है, क्या है ये पूरा मामला, यही आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। ये आप आर्टिकल देखेंगे india टुडे का कि India ban on Chinese phones under rupees twelve thousand top government official response. ये आर्टिकल छपा था अब से दो दिन पहले, यानी कि 11 तारीख को। लेकिन उसके बाद ही ये खबर आई और काफ़ी सारे लोगों ने इस पर बहुत जल्दी-जल्दी प्रतिक्रिया दे दी, वीडियोस बना दी और ऑनलाइन न्यूज़ पोर्टल्स पर ये टॉपिक काफ़ी ट्रेंडी हो गया कि भाई भारत जो है वो बैन लगाने वाला है 12,000 तक के फ़ोन्स के ऊपर। लेकिन उसके बाद एक स्टेटमेंट आया बीजिंग की तरफ से कि हम इस पर क्लोज नज़र बनाए हुए हैं, जो एट एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्ट्री के जो स्पोक पर्सन हैं वैंग वेनबिन, इन्होंने कहा कि government has taken note of India's move. हालाँकि बाद में ये चीज़ कंफर्म कर दी गई गवर्नमेंट की तरफ से कि उनका ऐसा कोई विचार नहीं है और इस इसके लिए भी स्टेटमेंट्स आई, फिर इसके ऊपर न्यूज़ आर्टिकल पब्लिश हुए। बहरहाल मैं आपको बताता हूँ कि सारा एग्जैक्टली मामला हुआ क्या था यहाँ पे। जब ये न्यूज़ वायरल हुई कि india की जो गवर्नमेंट है वो 12,000 तक के जितने जो ब्रांड है chinese phones के, जैसे शाओमी हो गया, रेडमी हो गया, oppo, vivo, इनके ऊपर बैन लगाने वाले हैं ताकि जो इंडियन ब्रांड्स हैं, जो india की मार्केट में ब्रांड्स हैं ऑलरेडी, उनको बूस्ट मिल सके, क्योंकि उनका मार्केट शेयर एक तरीके से ख़त्म कर दिया है चाइनीज़ ब्रांड ने। तो जब ये खबर वायरल हुई तो बीजिंग की तरफ से ये स्टेटमेंट आया, जो चाइना के जो स्पोक पर्सन है, कि I want to stress that the trade and economic cooperation between China and India is mutually beneficial in nature. We urge the Indian side to earn earnestly fulfill its commitment of openness and cooperation and provide an open, fair, just uh, and non-discriminatory investment and business environment for Chinese companies. ये इन्होंने कहा कि भाई किसी भी तरह का भेदभाव ना करें, हम दोनों कंट्रीज जो हैं साथ में मिलकर प्रॉस्परस होते हैं, आगे बढ़ते हैं, म्यूचुअल एक अंडरस्टैंडिंग हमारी होनी चाहिए और बेनिफिशियल होना चाहिए दोनों देशों के लिए। तो उस कमिटमेंट पे आप कायम रहें और बातचीत को आगे बढ़ाएँ ताकि बिजनेस अच्छा चलता रहे, बिजनेस एनवायरनमेंट मिले, चाइनीज़ कंपनियों को हम इन्वेस्ट कर सकें। तो तीन चाइनीज़ मोबाइल कंपनी जो ऑपरेट कर रही हैं india में, शाओमी, ओप्पो और वीवो, वो ऑलरेडी जो है अंडर गवर्नमेंट स्कैनर है। आपको पता ही होगा, आपने पीछे पास में सुना होगा कि काफ़ी सारे टैक्स चोरी के मामले में इनके ऊपर केस चले और इनका काफ़ी सारा जो बैंक बैलेंस था वो सीज़ कर लिया गया था। और पिछले हफ्ते ही directorate of revenue intelligence DRI ने ये डिटेक्ट किया था कि custom duty evasion of around 2217 crore, यानी लगभग 2000 से ज़्यादा, 2000 करोड़ से ज़्यादा, यानी 2217 करोड़ रुपए की जो है टैक्स की टैक्स ड्यूटी की चोरी हुई है Vivo mobile India private limited, जो कि एक सब्सिडरी फर्म है Vivo communication technology company limited की, चाइनीज़ कंपनी है अगर आप शॉर्ट फॉर्म में कहें तो। और उससे पहले गवर्नमेंट ने 300 चाइनीज़ ऐप भी बैन किए थे, जिसमें टेंसेंट होल्डिंग लिमिटेड का we chat था, बाइट डांस का टिकटॉक था, due to Strained relation between India and China following the border skirmishes since 2020। जो बॉर्डर पे जो भी हालात चल रहे हैं उसकी वजह से टिकटॉक और वी चैट बैन कर दिया गया था। वी चैट को बैन करने के पीछे एक्चुअली दूसरा कारण ये था, कहा जाता है कि वो जो राय जो बॉर्डर डिस्प्यूट हो रहे थे उसकी वजह से हुआ था, लेकिन ऐसा माना जाता है जो एक्सपर्ट्स हैं, जो टेक्नोलॉजी एक्सपर्ट्स हैं, कि वी चैट क्योंकि एक चैट प्लेटफॉर्म था, जैसे व्हाट्सएप हम यूज़ करते हैं, नॉर्मल मैसेजिंग सर्विस यूज़ करते हैं, तो उसका जो सर्वर था वो डेफिनेटली चाइनीज़ ऐप है तो वहीं पे था, तो कहीं ना कहीं वो प्राइवेसी में एक लूप होल क्रिएट कर रहा था, जिसकी वजह से जो भी चैट यहाँ पर लोग करते थे उसको यूज़ कर रहे थे, तो एक तरीके से उनकी सारी पर्सनल डिटेल जो भी वो चैट कर रहे हैं, इमेजेस शेयर कर रहे हैं या कोई डाटा शेयर कर रहे हैं, वो लीक हो हो रहा था, ऐसी संभावना जताई जाती है, तो उसकी वजह से बैन किया गया था। उसके बाद जो चाइनीज स्मार्टफोन बैन india के अंदर हुआ, चाइना ने इस पर रिस्पॉन्ड किया और फाइनेंशियल फ्रॉड्स के मामले जो पिछले कई दिनों में सामने आए तो उन पर लेकिन चाइना ने चुप्पी साध ली, उसके ऊपर कोई रिएक्ट नहीं किया। अब सवाल यहाँ पर यह उठा कि banning of Chinese origin smartphone brands in sub rupees two thousand segment will retard five G growth in India. ये जो आप आर्टिकल देखेंगे, क्योंकि डिजिटल india की बात होती है, फाइव जी आने वाला है, फाइव जी के लिए स्पेक्ट्रम जो है वो रिलीज़ हुए, उसमें बोली लगी है, जितनी भी बड़ी टेलीकॉम कंपनीज हैं वो ट्राई कर रही हैं कि भाई उनके प्लेटफॉर्म पे फाइव जी सबसे पहले लॉन्च हो और हम देश को ये कोशिश कर रहे हैं कि भाई डिजिटली ज़्यादा से ज़्यादा बूस्ट मिले। तो वो तभी होगा जब हर किसी तबके के इंसान, आदमी के पास, औरत बच्चे के पास, चाहे वो किसी भी सोसाइटी से बिलोंग करते हैं या उनकी अर्निंग कैपेसिटी चाहे कुछ भी हो, जब उनके पास स्मार्टफोन पहुंचेगा और उस स्मार्टफोन के अंदर इंटरनेट होगा। अब जो इंडियन ब्रांड्स हैं वो प्राइस में तो कम्पीट कर नहीं पा रहे हैं चाइनीज़ फ़ोन के आसपास भी। उसका रीज़न ये है कि चाइनीज़ फ़ोन, चाइनीज़ ब्रांड्स जो होते हैं वो अपनी जो फ़ोन्स मार्केट में बेच रहे हैं india में, उनका मेन मकसद ये था कि पहले हमें इंडियन ब्रांड्स को पूरी तरह ख़त्म करना है, चाहे हमें लॉस में जाना पड़े। तो वो सस्ते बेच रहे हैं, ये यहाँ के लोगों को लग रहा है, लेकिन वो लॉस में है, एक्चुअली लॉस में कर रहे हैं। और उनका टारगेट था कि एक बार जब मार्केट से इंडियन ब्रांड्स पूरी तरह ख़त्म हो जाएंगे, उसके बाद हम धीरे धीरे रेट बढ़ाएंगे ताकि लोगों को हमारे प्रोडक्ट्स की आदत पड़ जाए, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा, तो फिर वो मनचाही प्राइस भी पे करने के लिए तैयार हो जाएंगे। लेकिन ये एक बहुत चिंता का विषय है कि अगर इस मोमेंट पे ये बैन लगता है, वैसे तो गवर्नमेंट ने क्लियर कर दिया है कि बैन नहीं लग रहा है india, ये आप देखेंगे article India not planning to ban Chinese smartphone price at twelve thousand, ये रिपोर्ट पब्लिश की गई हिंदुस्तान टाइम्स के आर्टिकल में। लेकिन सोचने वाला मुद्दा ये है और परेशानी वाला भी कह लीजिए आप कि अभी हमें बहुत जो गैप है एक कनेक्टिविटी का, कि जो रूरल एरियाज़ में जो बच्चे हैं या जो वहाँ की पॉपुलेशन है वो अभी अभी भी कनेक्ट नहीं है उतनी ज़्यादा डिजिटल india से, इंटरनेट से या स्मार्टफोन से, तो उनको हमें कनेक्ट करना है एक बार। एक बार वो हो जाएंगे उसके बाद अगर मान लीजिए बैन लगता भी है कि भाई अब और नहीं खरीदने, क्योंकि ऑलरेडी सबके पास एक एक बार तो पहुंच ही जाएगा मोबाइल फ़ोन, उसके बाद अगर बैन लगता है तो शायद इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर अभी जो हम india की जो गवर्नमेंट है या india के लोग जो एक ड्रीम देख रहे हैं कि भाई इंटरनेट आने वाले टाइम में जो है हर किसी के पास इंटरनेट की एक्सेस होगी, तो अगर अभी इस मोमेंट पे ये बैन लगता है तो वो कहीं ना कहीं डिले हो जाएगा ड्रीम। और अगर एक बार सबके पास एक्सेस हो जाएगी उसके बाद अगर बैन लगता है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं, फिर हमारी कंपनीज जो भारत की जो कंपनीज हैं उनको पूरा टाइम मिलेगा कि भैया आप इससे अच्छे प्रोडक्ट जो हैं वो आप बनाइए कि चाइनीज़ ब्रांड्स ही अगर लोग बार बार ख़रीदें तो इट इज़ बेटर कि आप एक बार ख़रीदें, एक बार आप उस ट्रैक में आ जाएं, इंटरनेट से कनेक्ट हो जाएं, उसके बाद अगर आपको फ़ोन में कोई प्रॉब्लम होती है 2-3 साल में, आमतौर पर हम देखते ही हैं कि 3-4 साल मैक्सिमम लोग एक एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं, उसके बाद वो उसे चेंज कर देते हैं किसी ना किसी वजह से, स्पीड स्लो होने की वजह से या ख़राब होने की वजह से किसी टेक्निकल पार्ट पे, तो चेंज तो करते ही हैं लोग। ऐसा आप चेंज करने से तो नहीं रोक सकते, लेकिन कम से कम उनको ऑप्शन अच्छे देंगे तभी तो वो इंडियन ब्रांड्स की तरफ जाएंगे ना। तो ये एक स्टेटमेंट जब आई कि भाई ऐसा कोई प्लान नहीं कर रहे, india का कोई प्लान नहीं है चाइनीज़ मोबाइल फ़ोन्स को बैन करने का, तो उसके बाद थोड़ा सा ये मामला शांत हो गया। और चाइनीज़ फ़ोन की जो अगर मार्केट शेयर की हम बात करें तो लगभग 75 टू 80% शेयर जो है मार्केट के अंदर 10 से 12 हज़ार के जो रेंज के जो फ़ोन होते हैं तो उसमें चाइनीज़ फ़ोन ही आपको ज़्यादा मिलेंगे। और जो ये कंट्रीब्यूशन है वो 31% तक जाता है ओवरऑल स्मार्टफोन की मार्केट में। अगर हम ओवरऑल स्मार्टफोन देखेंगे, मतलब किसी भी रेंज के हों वो, तो उसमें 31% चाइनीज़ मोबाइल्स का शेयर है। तो उसका रीज़न यही है कि वो अपने, एक तो चाइना में देखो सबसे बड़ा आप टेक्निकल पॉइंट समझने की कोशिश करो, एक तो चाइना में सारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं। अब चाइनीज़ मशहूर हैं अपनी एक ही खासियत के लिए, कॉपी करने के लिए, तो वो धीरे धीरे टेक्नोलॉजी, जैसे आईफोन की टेक्नोलॉजी ले ली, सैमसंग की ले ली, और और दूसरे फ़ोन जो ब्रांड्स हैं उनकी धीरे धीरे टेक्नोलॉजी चुराते रहते हैं, उसके बाद अपना एक ब्रांड बना के मार्केट में उतार दिया। तो शुरू में उनका प्लान यही होता है कि भाई लॉस पे बेचो, कोई बात नहीं, एक बार मार्केट कैप्चर कर लेंगे फिर धीरे धीरे प्राइस बढ़ा देंगे, फिर तो जो कस्टमर है वो कहीं जाने नहीं वाला। तो यही उनका प्लान होता है। अब despite legal hassle Chinese mobile companies continue to rule Indian market, ये भी एक कड़वा सत्य है हमारी इंडियन मार्केट का कि भाई इतने बैन लगा दिए, सारी चीज़ें कर ली, लोगों को जागरूकता अभियान भी हमने कोशिश करी कि भाई चाइनीज़ ब्रांड आप मत खरीदिए, मत खरीदिए, इंडियन ब्रांड्स खरीदिए। लेकिन लोगों का एक सीधा सा सवाल होता है कि भाई अगर चाइनीज़ ब्रांड नहीं खरीदने तो उस रेंज में इंडियन ब्रांड में कौन सा स्मार्टफोन हम लें, कौन से ऑप्शंस अवेलेबल हैं, तो फिर कोई काउंटर पार्ट होता नहीं है। तो इतना सब होने के बावजूद भी आप देखिए कि चाइनीज़ मोबाइल की जो मार्केट है, जो शेयर है, वो कितना बड़ा है। अब ये आप एक रिपोर्ट देखेंगे कि Chinese companies have captured 63% of Indian smartphone market with entities such as Xiaomi, Realme, Oppo, Vivo. ये सारे एक ही जो इनकी पेरेंट कंपनी है वो एक ही है। Taking up to 4 of top 5 spot spots according to data from Counterpoint Research as of the quarter ended. In June में एक काउंटर पॉइंट की रिसर्च हुई जिसमें ये पाया गया कि भाई ऑलरेडी इनका 63% शेयर है इन ब्रांड्स का, और चाइनीज़ फर्म्स जो हैं वो 75 टू 80% मैंने आपको पहले ही स्लाइड में बता दिया था कि उनका जो मार्केट शेयर है वो कितना है। तो अब आप ये देखिए साइड में जो ग्राफ आपको ये टेबल दिख रही है कि भाई शाओमी का दो हज़ार बाईस के जो क्वार्टर टू था उसमें उन्नीस परसेंट शेयर था और दो हज़ार इक्कीस के क्वार्टर टू में उसका जो मार्केट शेयर था वो अट्ठाईस परसेंट था, यानी थोड़ा कम हुआ है। और सैमसंग का मार्केट शेयर एक परसेंट बढ़ गया, जो 2021 में अट्ठारह परसेंट था, लेकिन अब उन्नीस परसेंट हो गया। वीवो का जो मार्केट शेयर था वो भी बढ़ गया, वो पहले पंद्रह परसेंट था, अब सत्रह परसेंट हो गया। रियलमी का भी मार्केट शेयर बढ़ा, ओप्पो का भी मार्केट शेयर बढ़ा और बाकी के जो अदर ब्रांड्स हैं उनका भी मार्केट शेयर बढ़ा है हाल फिलहाल में, जो अभी की जो रिपोर्ट्स हैं उनके मुकाबले। अब सबसे ज़्यादा फ़ायदा देखो अगर इस बैन का, अगर ये इन फ्यूचर लगता है तो होगा किसको, कौन सी वो कंपनीज हैं? तो इंडियन कंपनीज हैं। सैमसंग तो खैर साउथ कोरिया की कंपनी है, तो सैमसंग जियो india की कंपनी है, Lava may benefit if Chinese smartphone markets vacate sub rupees twelve K segment. तो इंडियन ब्रांड्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है इस मामले में, और स्पेशली ये जो कंपनीज है अगर ये अपने प्रोडक्ट के ऊपर वर्क करें और आर एन डी के ऊपर वर्क करें कि हम कम से कम प्राइस में कैसे कॉम्पिटिटिव you know instrument और हैंडसेट अरेंज करा सकते हैं इंडियन मार्केट में, तो इन लोगों का मार्केट शेयर बढ़ सकता है। लेकिन प्रॉब्लम वही बात घूम फिर के आ जाती है कि जो चाइना में जो रिसोर्सेज हैं, जैसे और दूसरे ब्रांड्स की कंपनी है या चिप शॉर्टेज जो ताइवान से अभी हाल फिलहाल आपको पता ही होगा कि ताइवान के साथ क्या इशू चल रहा है, चाइना का कभी भी अटैक हो सकता है, वो बेचारे डर के साए में एक तरीके से जी रहे हैं। अमेरिका उनकी हेल्प करेगा या नहीं करेगा, क्योंकि यूक्रेन के टाइम पे हमने सबने देख लिया कि अमेरिका ने क्या किया। तो कहीं ना कहीं शॉर्टेज की वजह से और पार्ट्स अनअवेलेबिलिटी की वजह से जो इंडियन ब्रांड्स हैं वो उतनी अच्छे तरीके से कम्पीट नहीं कर पाते जितना चाइनीज़ ब्रांड्स के पास अवेलेबिलिटी है रिसोर्सेज की। तो वो एक छोटा सा प्रॉब्लम आ जाता है जिसकी वजह से ही हमारी सरकार ने ये इनिशिएटिव शुरू किया था मेक इन india का, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चीज़ को अडेप्ट करें और इस कोशिश करें कि भाई आप कैसे जो रिसोर्सेज आपको बाहर से मंगाने पड़ रहे हैं कैसे वो india में ही अरेंज हो सकते हैं। और उसके बाद आप ये सी एन बी सी का आर्टिकल देखेंगे कि need to nurture and develop Indian company smartphone industry working very harmoniously I C E A. तो वही बात जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमको इंडियन कंपनीज को और ज़्यादा नर्चर करना पड़ेगा, उनको डेवलप करना पड़ेगा, ताकि आगे आने वाले समय में कम से कम हम कम्पीट कर पाएँ चाइनीज़ ब्रांड से। हम बातें तो बहुत करते हैं कि भाई चाइनीज़ ब्रांड को बॉयकॉट करो, लेकिन ऑप्शन क्या है? अगर आप बॉयकॉट कर देंगे तो हर किसी आदमी के पास तो इतना पैसा है नहीं कि वो पचास हज़ार साठ हज़ार का आईफोन खरीद ले या पच्चीस तीस हज़ार का सैमसंग का फ़ोन खरीदे, क्योंकि जो रेंज चाइना के फ़ोन्स जो ब्रांड्स जो आपको दस बारह हज़ार में दे देते हैं वो शायद सैमसंग के फ़ोन्स में आपको पच्चीस तीस हज़ार में भी ना मिले। तो कहीं ना कहीं आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा अगर आपको भविष्य में चाइना चाइना के ब्रांड्स को टक्कर देनी है और उन्हें पूरी तरह से मार्केट से ख़त्म करना है। तो I hope ये एक अपडेटेड वीडियो थी। I hope आपको सारी बातें क्लियर हो गई होंगी कि बैन लग रहा है या नहीं लग रहा, क्लियर कर दिया गवर्नमेंट ने कि नहीं लग रहा भाई, कोई प्लान नहीं है ऐसा। तो सुनी सुनाई बातों पे आप ध्यान ना दें।
फैक्ट्स के साथ चलें और फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। कभी-कभी आप हो सकता है कि कुछ टॉपिक पे वीडियो देर से आए, लेकिन उसका रीज़न यही होता है कि पहले पूरी तरीके से जांच पड़ताल कर लें, वेट करें कि भई अगला काउंटर क्या आने वाला है गवर्नमेंट की तरफ से, उसके बाद वीडियो बनाएं। वीडियो बनाने की जल्दबाजी के चक्कर में आपको गलत information प्रोवाइड करना भी सही नहीं है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो जल्दी मिलते हैं आपसे अगली एक और Current Affairs की वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।